प्यारे बंधुओं, मैं अपने इस अट्ठाईसवें वीडियो में मैरिज के बारे में चर्चा करने जा रहा हूँ। मैरिज के बारे में इसलिए चर्चा करने जा रहा हूँ क्योंकि मैरिज जो है अपने जीवन की एक बहुत महत्वपूर्ण इवेंट और इसको सोचने के पहले, इसको डिसाइड करने के पहले गहन विचार मंथन एक आवश्यक, आवश्यकता है। एक कैजुअल वे में लेने में और जो है जस्ट इमोशन से प्रभावित होकर लेने में इसके डिसीजन गलत होंगे या इसका डिसीजन परिवर्तनशील भी नहीं है, इसलिए इसके में चिंतन आवश्यक है। एक्चुअल मैरिज जो है दो तरीके से किए जा रहे हैं, एक को बोलते हैं Love marriage, एक arranged marriage. Love marriage and arranged marriage के बारे में बॉम्बे हाई कोर्ट ने भी अपना कुछ ओपिनियन दिया है। बॉम्बे हाई कोर्ट ने अपना ओपिनियन दिया है कि success of arranged marriage is much higher than love marriage. ये बॉम्बे हाई कोर्ट का अपना ओपिनियन है। और ऐसे भी युवा वर्ग 18 से 29 बरस के युवा वर्ग जो है या 35 बरस के युवा वर्ग, ये जो हैं arranged marriage ही पसंद करते हैं, Love marriage नहीं पसंद करते हैं। ऐसे जो है ऑब्जर्वेशन के आधार पर, प्रबुद्ध सज्जनों के सोच के आधार पर arranged marriage जो है 80 टू 90 परसेंट सक्सेसफुल है। 10 टू 20 परसेंट मैरिज इसमें भी कन्फ्लिक्ट है, कम सक्सेसफुल है, डिस्टर्ब्ड है। जबकि Love marriage में love marriage 10 to 20 percent successful है और 80 टू 90 परसेंट सक्सेसफुल नहीं है। वो वहाँ पर कन्फ्रंटेशन है, कन्फ्लिक्ट है, अशांति है, वो बहुत ही नारकीय जीवन से गुजरना पड़ता है, दुखदाई जीवन से गुजरना पड़ता है, पीस नाम की सत्ती नहीं रहती है। बट ऐसा क्यों होता है? Love marriage जो का स्टार्टिंग जो होता है वो कोर्ट मैरिज से होता है, कोर्ट मैरिज पर आधारित होता है। जो कोर्ट मैरिज भी नहीं होता है लेकिन Love marriage है, उसका तो कोई आधार ही नहीं होता। तो आया राम गया राम की कहानी जैसा लगने लगती है। और जहाँ पर कोर्ट होता है, जहाँ पर रजिस्ट्रेशन होता है, वहाँ पर डी रजिस्ट्रेशन की भी संभावना साथ साथ बनी रहती है। और जहाँ पर कोर्ट मैरिज होता है वहाँ पर कोई सैंक्टिटी, पवित्रता नाम की चीज़ नहीं रहती, अविश्वास की भावना रहती है, सम-, संदेह की भावना रहती है और म्यूचुअल रेस्पेक्ट एंड रिगार्ड तो कहीं रहती ही नहीं। म्यूचुअल रेस्पेक्ट एंड रिगार्ड क्यों नहीं रहता है? वहाँ पर बराबरी की भावना रहती है। बराबरी की भावना में म्यूचुअल रेस्पेक्ट एंड रिगार्ड को लाना बड़ा ही मुश्किल है। वहाँ फ्रेंडशिप की भावना रहती है। वैसे हालत में क्या होता है कि जहाँ पर पीयर ग्रुप का फॉर्मेशन होता है, पीयर ग्रुप माने समान ग्रुप का फॉर्मेशन होता है, जहाँ पर एक ही डिपार्टमेंट में दो या तीन आदमी को अगर एक ही पोस्ट पर बहाली कर दिया जाए, किसी संस्था में दो या तीन आदमी को, दो आदमी को हस्बैंड वाइफ का केस ले, दो आदमी को एक ही पोस्ट पर बहाल कर दिया जाए तो वो संस्था को चलाना मुश्किल हो जाएगा। चाहे राष्ट्र हो, चाहे राज्य हो, चाहे परिवार भी एक संस्था है, परिवार चलाना भी मुश्किल होगा जहाँ दो समान अधिकार वाले आदमी एक साथ रहेंगे। वहाँ every day is the day of confrontation and conflict and every day will be the day of compromise. वहाँ पर अशांति रहेगी, स्वर्गिक आनंद का अनुभव शायद ही मिल पाए। ये जो हमारा Love marriage होता है इमोशंस पर आधारित रहता है। इमोशंस की जो ब्रांचेज हैं superficial love, fear and anger पर आधारित होता है। इमोशन की जो ब्रांचेज यही होते हैं और इमोशंस भी जो है दो आदमी के इमोशंस पर आधारित होते हैं, लड़का या लड़की। लड़का लड़की के ऐसे इमोशंस होते हैं जहाँ पर मैच्योरिटी का भाव रहता है, जहाँ पर नॉलेज का भी अभाव रहता है, यहाँ पर एक्सपीरियंस का भी अभाव रहता है। जबकि arranged marriage में involvement of number of persons रहता है, बहुत सारे लोगों का इन्वॉल्वमेंट रहता है, रिलेटिव्स रहते हैं, माता पिता रहते हैं, फ्रेंड रहते हैं, समाज रहते हैं और उनके इमोशन जो है स्पिरिचुअल इनपुट से भरे रहते हैं। स्पिरिचुअल इनपुट का मतलब है जहाँ पर सच्चाई रहती है, धर्म रहता है, प्यार रहता है, सम्मान रहता है, उस पर आधारित रहती है। तो जहाँ पर स्पिरिचुअल इनपुट पर जो शादी शादी आधारित रहेगी, उसके भावनाएँ, उसके जीवन के आधार बड़ा ही अस्थायी होते हैं और बड़ा ही प्रेम पूर्वक होते हैं, स्वर्गिक आनंद का अनुभव होता है। Arranged marriage में कोई रजिस्ट्रेशन नहीं होता है, कोई पेपर नहीं होता है, इसलिए डी रजिस्ट्रेशन नहीं होता। उसमें दो आत्माओं का मिलन होता है, वो पूरा विश्वास पर आधारित होता है, म्यूचुअल रेस्पेक्ट एंड रिगार्ड पर आधारित होता है।
यहाँ हम हस्बैंड वाइफ को उसमें Love marriage में मित्र मानते हैं, बराबरी के मित्र क्यों मानते हैं? मित्र बनाने के लिए तो सारी दुनिया पड़ी है, बहुत पड़े हैं, मित्र बनाइए। हम अगर हस्बैंड वाइफ का संबंध स्वीकार करें तो क्या हस्बैंड वाइफ का रिलेशन अपवित्र है, खराब है? हस्बैंड वाइफ अगर एक बार बने तो हस्बैंड वाइफ ही बने रहें, वो पवित्र बंधन को निभाते रहें। मित्र बनाने के लिए तो सारी दुनिया को बनाइए, बहुत मित्र हैं। तो इस पवित्र बंधन को ही पवित्र बंधन रहने दीजिए। माता पिता का संबंध, पिता पुत्र का संबंध, सभी संबंध पवित्र हैं और इस स्पिरिचुअल इनपुट पर ही आधारित रहते हैं। इसको अपने तरीके से निभाना चाहिए, अपने अपने अधिकार, समाज के बनावट, ताना बुना को मेंटेन करना चाहिए। ये धर्म पर आधारित धर्म क्या है? धर्म is nothing but social code of conduct. समाज में हमको रहने, जीने, खाने, सोने, पीने और एक दूसरे के साथ चलने के लिए एक कंडक्ट है, एक अनुशासन है, एक कानून है जो पेपर पर नहीं आधारित है, लेकिन ये डेवलप किया जाता है, संस्कार में डेवलप किया जाता है। तो हमारा arranged marriage है, संस्कार आधारित होता है, जो कि टिकाऊ होता है। Love marriage में emotions are active, very active. Love marriage में दो आत्माएँ ऐसी रहती हैं जो बड़ी बगावती नेचर की होती हैं, और जो बगावती नेचर की आत्माएँ अगर एक साथ मिलेंगी और जीवन में थोड़ा भी कन्फ्रंटेशन, कन्फ्लिक्ट होगा तो बगावती नेचर कंप्रोमाइज नहीं करता, बहुत एक्सप्लोसिव सिचुएशन में जाता है और उसमें क्या बुरा स्थिति होता है, कभी-कभी सुन करके, देख करके आत्माएँ हिल जाती हैं। तो इस तरह आप खुद डिसाइड करते हैं। आज जो कोर्ट के डिसीजन को ध्यान में रखते हुए एक नया युवक युवती सोच सकते हैं कि हमको क्या करना है। और देखा जाता है कि जो इस तरह के माता पिता की भावनाओं का सम्मान न करके, समाज की भावनाओं का सम्मान कर न करके, जो इस तरह के Love marriage में इमोशन से प्रभावित को चले जाते हैं, उनके बाद के समय कैसे गुजरते हैं वो देख करके ये सीखा जा सकता है। ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। फॉरेन कंट्री में तो love marriage and friendly marriage होते हैं। वहाँ पर हस्बैंड वाइफ नाम का शब्द तो है, लेकिन उसको निभाया नहीं जाता। और आज की पत्नी कल नहीं जानती कि कल मेरा हस्बैंड कौन रहेगा, और आज का पति कल ये नहीं जानता कल पत्नी कौन मेरी रहने वाली है। एक दूसरे को अपना बैंक में पैसा नहीं जा डालते हैं, सब अपने अपने अकाउंट मेंटेन करते हैं, क्योंकि विश्वास का भाव है। वहाँ पे एक दूसरे के प्रति मरने जीने की कोई कस्में नहीं है, संभावना नहीं है।
इसलिए एनआरआई जो दोनों स्थिति को जानते हैं, बहुत सारे एनआरआई इंडिया में आते हैं, जहाँ के पवित्र संबंध को ले जाते हैं और इंग्लैंड में रहते हैं, अपने सुखी जीवन बिताते हैं। डाइवोर्स शब्द जो है, ये जो है पवित्र बंधन में कहीं इसका नहीं है, इसका जो है संबंध बनाया गया है, क्योंकि इसका कोई स्थान ही नहीं, इसमें दो आत्माओं का मिलन होता है। और दो आत्माओं का जहाँ मिलन होता है वहाँ पर कोई बंधन टूटने का संभावना रहती है। हाँ, कभी-कभी कहा जाता है कि दो arranged marriage में दो लोग दुखी जीवन जीवन भर क्यों बिताएं? दुखी जीवन बिताने की आवश्यकता नहीं है। एक दूसरे के प्रति समर्पण की भावना इतना ज़्यादा रहती है कि वो दुखी नहीं मिलती है, समर्पण, वो दुखी की दुख की भावना समर्पण में व्यतीत हो जाती है। अगर आवश्यकता हुआ तो हम एक्सेप्शनल केसेस को रूल आउट नहीं किया जाता, एक्सेप्शनल केसेस हो सकते हैं, उसको समाज को स्वीकार करना चाहिए। इन सब शब्दों के साथ मैं अपने इस वीडियो को समाप्त कर रहा हूं और आप लोगों से निवेदन है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, ताकि हमारे प्रबुद्ध वर्ग को, हमारे नवयुवक वर्ग को ये अगर वीडियो जाता है, मेरी बात पसंद आती है तो इसको अपनाएं और इसके हिसाब से अपने जीवन को डिसाइड करें। अगर पसंद नहीं आती है तो हमको क्षमा करें। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।